श्कार दोस्तों मैं जगमाओत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूँ दोस्तों रचनाओं का जो टॉपिक हमारा चल रहा है उसी में ही हमने नेक्स्ट जो टाइप का क्योशन है वो लिया है जिसमें आपसे वो एक वरत पर इस पर श्रेखा की रचना करवाएगा यानि सबसे पहले वो आपको एक वरत दे देगा और उस वरत पर इस पर श्रेखा की रचना आपको करने के लिए कहेगा तो दोस्तों इसमें बहुत ही easy है केवल आपको छोटा सा concept ध्यान में रखना है कि अगर वो बिंदू वृत पर दे देता है तब तो आप वहाँ पर केवल कितने इसपरशरिका कह सकते हैं केवल एक इसपरशरिका कह सकते हैं अगर बिंदू कहां है वरत पर है और अगर वो यह कहता है या उसके सवाल के अनुसार आपको ये पता चलता है कि बिंदू वरत के बाहर है तो यहाँ पर हम वरत पर उस बिंदू से दो इसपरश्रेखाएं खैस सकते हैं जिसमें से एक इसपरश्रेखा तो इस तरह से गुजरेगी और दूसरी इसपर शेखा इस तरह से उजरेगी तो दोस्तों यहाँ पर हमारे पास में दो क्योस्टन है पहला जब बिंदू वरत पर हो तब इसपर शेखा की रचना करना और दूसरा जब बिंदू वरत के बाहर हो तब वरत पर इसपर शेखाओं की रचना करना रचनात्मक कारिय है इसलिए इससे आगे का कारिय हम कॉपी पर करेंगे इससे आप समझें इनका अभ्यास करें और आसानी से आप ये नमबर ला सकते हैं वीडियो को पूरा जरूर देखें क्योंकि इस पूरे वीडियो में हम पहले तो ये वाला टॉपिक किलियर करेंगे और उसके बाद में जो मैन है यानि क्योशन अधिकतर जो एक्जाम में क्योशन पूछा जाता है वो पूछा जाता है व्रत के बाहर इस्तित बिंदू से व्रत पर इस पर शेखा की रचना करना तो पूरा वीडियो देखें और इनका अभ्यास करें जिससे आप एक्जाम में ज आपको दे दे वो आपसे सीधा यह भी कह सकता है कि किसी वरत परिस्तत बिंदू पर इस परशेखा की रचना कीजी आपको जो ध्यान रखना है ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर यह है कि वरत पर जितने बिंदू आप लेंगे उतनी ही इस परशेखाएं आप बना तो एक बिंदू पर केवल एक ही इस परशेखा का निर्मान आप कर सकते हैं अगर आपको कोई दूसरी इस परशेखा बनानी है तो उसके लिए कोई दूसरा बिंदू आपको लेना होगा मतलब ये है कि किसी वृत पर किसी एक बिंदू पर केवल एक ही इस पर शेखा आप बना सकते हैं तो अब देखिए अब हम बात करते हैं क्योश्चन की वो कह रहा है कि 2.8 cm तृज्जा का एक वृत बनाना है तो सबसे पहले तो हम 2.8 cm का एक चाप ले लेते हैं और चाप लेते समय आप जो सावधानिया रखेंगे देखिए वो मैं आपको बता देता हूँ चाप कभी भी आपको हवा में नहीं नापना है यानि आपने स्केल को हाथ में ले लिया है हवा में और उसके बाद आप चाप नाप रहे हैं उसमें आप गलती कर सकते हैं चाप ले लिया है दूसरा तरीका क्या है आप 2.8 को पहले रेखांकित कर लें कि यहां से लेकर यहां तक 2.8 होता है और उसके बाद आप इन दौनों बिंदूओं की दूरी ले ले लें इस तरह से दौनों ही तरीके से आप चाप ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं आएगी लेकिन हमेशा ध्यान रखें आप चाप को इस तरह से नहीं ना पेंगे यानि हवा में आपने स्केल को पकड़ लिया और उसके बाद आप इस तरह से ना पें तो उसमें आप गलती कर सकते हैं अब हम क्या करेंगे 2.8 cm का एक वरत बना देते हैं तो किसी भी बिंदू को आप केंद्र मान कर 2.8 cm तरिज्जा का सबसे पहले आप बना लेंगे एक वरत इस तरह से अब मान लीजिए क्योशन में अगर वो इस वरत का केंद्र देता है तो ठीक है अगर नहीं देता है तो आप अपनी तरफ से उसे O लिख सकते हैं अब हम बढ़ते हैं क्योशन में आगे की और वरत बना कर उस पर इस्तित किसी बिंदू P पर यानि यह जो पूरा वरत है अब आप पर डिपेंड करता है आप इस पूरे वरत पर बिंदू P किस जगे पर लेते हैं लेकिन ध्यान यह रखिएगा आप बिंदू P किदर भी ले सकते हैं आप चाहें तो यहां चाहें तो यहां लेकिन एक बार इस क्योशन को देखने के बाद वैसे भी आपके दिमाग में सैट हो जाएगा कि हम जिदर भी बिंदू P लेंगे हमें उस तरफ थोड़ी सी खाली जगे चाहिए होगी जैसे अब मान लीजिए अगर मैं बिंदू P ले लेता हूँ इस जगे पर वरत पर लेना है इसलिए कन्फ्यूज नहीं हो और यहां पर आपने ले लिया है बिंदू T नेक्स स्टेप हमारी क्या होगी जब आप वरत बना चुके हैं वरत पर कोई बिंदू ले चुके हैं तो आपको उस बिंदू को वरत के केंदर से मिलाना है यानि आपको एक तरज्या बनानी है जो वरत के केंद्र और उस बिंदू को मिला रही है इस तरह से यह आपने एक तरज्या बना दी है किसको मिलाना है? उस बिंदू को जिस पर आपको इस परशेखा का निर्मान करने के लिए कहा गया है इसके बाद अब हमें इस बिंदू P पर एक 90 डिग्री का कौन बनाती हुई रेखा बनानी है यानि P पर हमें 90 डिग्री का कौन बनाना है और 90 डिग्री का कौन बनाना आपका क्षा 6 से करते आ रहे हैं एक बार वापस हम रिपीट कर लेते हैं 90 डिग्री का कौन बनाने के लिए आपको उचित तरज्या का एक चाप लेना है चाप लेना मैंने कल आपको बताया था इस तरह से आप एंसिल और जो प्रकार की नौक है उसके बीच में अपनी उंगली रब कर देख सकते हैं यह उचित तरज्या का चाप हो गया है अब पीपर प्रकार की नौक रखेंगे इसके बाद इस तरह से आप एक अर्दवरत बनाएंगे अर्दवरत इस प्रकार से पहला चाप जो आप लगाएंगे यहां से वो कितने डिगरी का होगा बिलकुल 60 डिगरी का और इस पर रखकर जब आप दूसरा चाप लगाएंगे तो वो होगा 120 डिगरी का अगर कौन बनाने में आपको दिक्कत आ रही है तो वीडियो में सजेस्ट कर रहा हूँ उसमें मैंने बहुत ही धीरे धीरे ये सारे कौन बनाने सिखाएं हैं तो आप वो वीडियो भी देख लें जिससे कौन बनाने में आप आसानी से कौन बना पाएं यह बन गया है 90 को P से कुछ इस प्रकार मिलाना है कि ये रेखा P को टच करते हुए आगे तक निकले इस तरह से आपने एक रेखा बना दी है जो P पर से होकर गुजर रही है और O P पर क्या है लंबवत है और यही हमारी अभिस्ट इस पर श्रेखा है जिसकी रचना करने के लिए आप से कहा ग वो बिन्दू लेंगे उसे आप केंद्र से मिलाएंगे और मिलने वाली तरज्या पर 90 डिगरी का कौन बनाएंगे और जो 90 डिगरी वाली लाइन होगी आनि जो लंबवत रेखा होगी वही अभिस्ट इस पर श्रेखा होगी ये तो बात कपकी है जब बिन्दू व्रत पर ह होता है तब हम ये सारे काम करेंगे जिससे हमें इस पर श्रेखा मिल सके अगली बात है रचना के पद लिखने की तो वो depend करता है कितने marks का question आपको देता है या तो आप से साफ साफ कहेगा कि रचना के पद भी लिखिए तो आपको रचना के पद में वही सब कुछ लिखना है जो हमने अभी किया है for example सबसे पहले हमने 2.8 cm तिरज्जा का एक वरत बनाया जिसका केंदर O है इस वरत पर कोई बिंदू पी लिया O को P से मिलाया और O P पर 90 डिग्री के कौन की रचना की यही हमारी अभिस्ट इस पर शेखा है इस तरह से आप रचना के पद लिख सकते हैं अब हम बात करते हैं दूसरे तरीके की जिसमें वरत पर बिंदू नहीं है वरत के बाहर बिंदू है अब यह conditions पर depend करता है question किस तरह से आता है उसी इसाप से आपको उसकी रचना करनी होगी दोस्तों इस पर शेखा से related यह है second type का question है जिसमें वरत के केंद्र से कुछ दूरी पर आपको एक बिंदू दे दिया जाएगा यानि वरत के बाहर कोई बिंदू आपको दे दिया जाएगा और आपसे यह क 3 cm तरिज्या का वरत खेंच यह और इसके बाद का काम हम बाद में करेंगे पहले हम 3 cm तरिज्या का वरत बना लेते हैं साथ ही दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे आपको आपके class से related आपके subject से related कोई भी latest news हो या important जो questions के video है वो आपको आसानी से मिल सकें और bell icon जरूर दबाएं साथ ही आप video को देखने के बाद comment जरूर करें अगर आपको कोई सुधार की आवशक्ता लगती है या topic से related कोई परिशानी आती है तो आप comment जरूर कीजिए तो देखे सबसे पहले हम 3 cm तरजा का चाप ले लेते हैं चाप लेना मैंने भी थूरे दिर पहले आपको बताया है इस तरह से आपने 3 cm तरजा का क्या ले लिया है चाप ले लिया है अब इससे हम क्या करेंगे एक वृत का निर्मान कर लेते हैं किसी भी बिंदू को केंद् आप क्या बना लेंगे एक वरत बना लेंगे इस तरह से यह आपने वरत बना लिया अब next जो काम है वो अब चालू होगा अब वो कह रहा है इसके केंदर से तो सबसे पहले तो आप इसके केंदर अगर वो नाम देता है तो ठीक है नहीं देता है तो आप अपनी तरफ से इसे नाम दे दें हो इससे 5 cm की दूरी पर आपको कोई बिंदू लेना है अब 5 cm किस तरफ लें तो मेरा कहना तो यही है आपकी इच्छा हो जिस तरफ आप 5 cm ले लें केवल थोड़ा सा जगह आपके पास में कॉपी में होनी चाहिए जैसे अगर मैं बिंदू उपर की तरफ लेता हूँ तो यहाँ जगह नहीं बच रही है लेकिन बिंदू इधर या इधर लेने पर मुझे प्रॉपर पूरी जगह मिल रही है तो आप बिंदू किसी भी एक तरफ ले लें जैसे यहाँ से अगर आप 5 cm दूर एक बिंदू लेते हैं तो आपने केंदर से होते हुए एक लाइन बना दी है 5 cm लंबाई की अब यहाँ वो राशियां चेंज कर सकता है वो 3 cm के वरत की जगह है वो आपको 5 cm का वरत दे सकता है केंदर से 8 cm दूर बिंदू दे सकता है या किसी भी प्रकार से आपको क्योशन मिल सकता है पॉइंट्स क्या है सबसे पहले आप दीगे इतिर्जा का वरत बनाएंगे वरत के केंदर से जितनी दूरी पर वो कह रहा है उस बिंदू को ले लेंगे जैसे ये बिंदू A है जो केंदर से किती दूरी पर लिया है आपने 5 cm की दूरी पर लिया है अगला काम आपको इस O A का यानि केंदर से आपने उस बिंदू को जो मिलाया है उस रेखा खंड का करना है समद्वी भाजन सम्धी भाजन करना आप पिछली कक्षाओं में पढ़ चुके हैं एक बार वापस रिपीट कर लेते हैं अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो मैं वीडियो सजेस्ट कर रहा हूँ आप वहाँ से उस वीडियो को भी देखें अभ्यास करें जिस भी रेखागंड का हमें सम्धी भाजन करना होता है हम सबसे पहले प्रकार में उसका आदे से ज़्यादा भाग चाप में ले लेते हैं यह आदे से ज़्यादा भाग हो गया इसके बाद उस रेखा खंड के एक बिंदू से एक बार रेखा के ऊपर चाप लगेगा एक बार रेखा के नीचे चाप लगेगा एक बिंदू से इसके बाद आप उसी चाप से दूसरे बिंदू से एक बार उपर चाप लगाएंगे और एक बार नीचे चाप लगाएंगे इस तरह से तो आपने क्या किया है दोनों बार एक बार रेखा के ऊपर एक बार रेखा के नीचे चाप लगा दिया है आदे से ज़्यादा भाग का अब इसे हम मिला देंगे इसे आप चाहें तो डैस डैस करते हुए मिला सकते हैं और चाहें तो डैरेक लाइन से भी मिला सकते हैं वैसे ह हम इसे dash dash करके ही मिलाते हैं क्योंकि ये हमारा proper answer नहीं है तो आपने इसे dash dash करते हुए मिला दिया अब अगला जो हमारा काम होगा देखिए हम अब तक 3 step कर चुके हैं पहला वरत बना चुके हैं वो बिंदू ले चुके हैं जितनी दूरी पर वो कह रहा था और केंद्र से उस बिंदू को मिलाने पर प्राप तिरेखाकंड का समद्वी भाजन भी कर चुके हैं अब अगला जो काम होगा वो होगा इस समद्वी भाजन बिंदू पर प्रकार की नौक रखकर आपको पैंसिल को लेकर जाना है या तो O तक या तो इस वाले बिंदू तक या फिर इस वाले बिंदू तक अगर आपने अब तक का सारा काम सही किया है तो जितनी दूरी O की होगी इतनी ही दूरी किसकी होगी एक ही होगी और examiner केवल यही चीज़ देखता है क्योंकि ज्यादा नापने का time इतना नहीं होता है examiner क्या देखता है आपकी सफाई अगर आपने सब काम सही किया है और आप इस संद्वी भाजन बिंदू से O की दूरी लेकर अगर वरत बनाते हैं तो ये वरत automatic कहां से होकर जाना चाहिए A से होकर जाना चाहिए अगर ये A से होकर जा रहा है इसका मतलब आपका सारा काम सही है और अगर ये A से होकर नहीं जा रहा है इसका मतलब आपने कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड अवश्य की है इसी वज़े से ये difference आ रहा है आपने इस प्रकार एक नया वरत बना दिया है ये लीजिए अब ये नया वरत जो है पुराने वरत को दो जगह पर काटेगा, देखें नाम आप देख लीजिए दो जगह पर कौन कौन सी जगह पर काट रहा है ये तो हमारा पुराना वरत है ये नया वरत है इसने एक तो काटा है इस जगे पर पुराने वृत को और एक काटा है इस जगे पर पुराने वृत को इन दौनों बिंदूओं को आपको किस से मिलाना है ए से मिलाना है तो हम इन दौनों बिंदूओं को ए से मिला देते हैं ये मिला दिया आपने इस वाले बिंदू को और इसी तरह से हम मिला देंगे इस वाले बिंदू को इन दौनों बिंदूओं को मिलाने पर नाम हम दे देते हैं एक को आपने नाम दे दिया है अगर वो कुछ नहीं कह रहा है तो आपने P कह दिया है दूसरे को आपने Q कह दिया है इस तरह से जो AP और AQ आपको प्राप्त होगा वही हमारी अभिस्ट इस पर शेखा होगी तो दोस्तों इसमें एक बार वापस हम रिपीट कर लेते हैं जिस त्रिज्जा का वो वरत कहता है सबसे पहले आप उस त्रिज्जा का वरत बनाएंगे केंद्र से जितनी दूरी पर वो बिंदू देता है आप उतनी दूरी पर बिंदू लेंगे केंद्र को उस बिंदू से मिलाएंगे और मिलने वाले रिखाखंड का समध्वी भाजन करेंगे सम्द्वी भाजन करने के बाद जो सम्द्वी भाजक बिंदू आएगा उससे O की दूरी या A की दूरी लेते हुए उस तिरज्या का एक वरत पैनाएंगे ये नया वरत पुराने वरत को दो जगे पर काटेगा उन दोनों जगों को आप इस बिंदू से मिलाएंगे और यही हमारी अभिस्ट इस पर चेखाए होंगी तो दोस्तों आप इस टाइप के जो सिंपल क्यूस्टन्स हैं उनकी प्रैक्टिस करें अब इन पर जो थोड़े टिपिकल टाइप के क्यूस्टन्स आते हैं वो हम अगले वीडियो में देखेंगे उससे पहले आप ये नॉर्मल अभ्यास कर लें जिससे आप नेक्स्ट वी कि ये काम कर सकें वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें थेंक यू